तो मत्रदेश में लोगसभा चुनाव के पहले फेस की तयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं कॉंग्रिस के दिगज निता भी पूरी तयारी के साथ चुनावी मैदान में डटे हुए हैं इसी कड़ी में PCC चीफ जीतू पटवारी बाला घाट पहुंचे जहां पर उन्होंने रोट्चो करते हुए जनसभा को संबोधित भी किया बंसन लिउस से चर्चा में उन्होंने कहा कि प्रदेश में जिन छे सीटों पर पहले चरण में वोटिंग होनी हैं कॉम्ससा कि चार सी टे कॉंग्रिस इस बार जीतने जा रही है कौन सी वह सीटे जीतू पटवारी ने वो भी बताया वन्होंने काई कि बाला घाट मढ़ला चिंदवाडा यहां पर कोंग्रिस की स्थिती बेहद मजबूत है और इन सीटों पर इस बार कॉंग्रिस की ही जीत होगी बालाघाट स्पेसिफिक अगर यहां की मैं बात करूं तो हमने देखा चार महीने पहले जब विधासभा के एलेक्शन हुए तो छह में से लुए चार सीटने कांगरेस में जीती थे खुद इहां पर कांग्रेस विधायक बैठी हैं जो इक बड़े मार्जिन से जीती थी उसके बाद कांगरेस ने इस बार एक फिर फ्रेश शहरा दिया है सम्राठ सरसवार के रूप में तो कांग्रेस कैंडिडेट को आप किस तरीके देखते हैं और वो कितना एट्रेक कर पा रहें अब आप लोग सब साथ में कैमपेंड कर रहे हैं तो चैसे में आम जन्ता से मिलता हूं कारी करता हूं से मिलता हूं और भी पब्लिक से इंप्रेशन ले जो बंते हैं वो यह कहते हैं अच्छे इंसान उनके परिवार की रेपो वह भी अभी जिला पंचायत के अद्देख्ष हैं सब नेताओं ने एक साथ एक जूटता से उनके लिए टिगिट की मांग की मतब कांग्रेस पार्टी एक जूट थी तो यह सब मापडेंड यह बताते हैं कि उनके जितने के लक्षन जादा है मैं पहले दौर में जो जिन कॉंस्टेंसी में वोटिंग होने वाली है उसकी बात करूँगा चाहे बाला घाट है मंडला च्हनवाडा जबलपूर सीधी शेहडोल कमोबेश आप सभी शेत्रों में तो चले गए होंगे कैसा रिस्पॉंस यहां की जनता से आपको मिल रहा है क् पीएम जवलपूर में है परसो बालाघाट में है फिर दोर की चार सीटेंगे आगरेस चीटेंग जो पहले दोर की शीया लिए जान पर रहा कैसी इस्थिति है इस वक्त व्यांब है कल रहूल गांधी जी आर आम सबहा है शेडोल में कल रहूल जी आ रहे है वांम सबहां